प्रोजाना ताजा खबरे पॉने के लिए सब्सक्राइब कीजिए हमारे चैनल को दबाईए इस घंटी के बटन को पाएं लेटस खबरे सबसे पहले मौसम विभाग का अलग अगले 24 घंटों में इन जगहों पर हो सकती है तेजांदी के साथ भारी वर्षा मानसून ने भारत में पैर रखते ही अपने तेवर दिखाने शुरू कर दिये हैं पिछले कई दिनों से मुंबई में लगातार हो रही बारिश के कारण जन जीवन अस्त व्यस्त हो गया है मानसून का इंतरदार कर रहें लोगों पर अब यही मानसून अफ़द बनकर तूट पड़ी है मौसम विभाग से मिली जानकारी के अनुसार यह सिलसिला अभी 2-3 दिनों तक जारी रहेगा मौसम विभाग ने चेतावनी जारी कर बताया है कि अगले 24 घंटों के अंदर उत्तर प्रदेश बिहार महराष्ट के कुछ हिस्सों में तेज आन्दी तूफान के साथ भारी बारिश हो सकती है मानसून पश्चे मंगाल होते हुए बिहार के कुछ हिस्सों में पहुँच चुका है इसके साथ ही यह यूपी के लखनव, इलाबाद, सुल्तानपुर और कानपुर सहित कई अन्ने जलों में भी पहुँच चुका है जहां पिछले 24 घंटों के अंदर तेज हवाओं के साथ बूंदा बांदी और कहीं कहीं तेज वर्षा भी हुई है मौसम विभाग ने बताया है कि मानसून 15 जुलाई तक देश के सभी हिस्सों में पहुँच जाएगा जिसका इंतजार कर रहें लोगों के लिए यह राहत भरी ख़बर है भारतिय मौसम विभाग ने सेटिलाइट की मदद से यह स्थिती स्पष्ट की है पिछले 24 घंटों की स्थिती को देखते हुए देश के कुछ हिस्सों में एलर्ट जारी कर दिया गया है हम आपको बता दें कि पिछले 24 घंटों में यूपी बिहार समेत देश के कई हिस्सों में तेज आन्दी के साथ भारी वर्षा हुई है